हलो एवरिवन, आज हम एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे जिससे काफी लोग रिलेट कर सकते हैं आखों के नीचे काले घेरे, चाहे ये नीन की कमी की वज़ा से हो, जेनेटिक कारण हो या फिर तनाव की वज़ा से हो ये सबी के लिए एक चिंता का विश्य है, तो आज हम बात करेंगे कि डाक सर्कल होते क्यों है और इससे भी ज़्यादा इंपोर्टन्ट ये है कि इनसे चुटकारा कैसे मिले, अगर इसके कारणों के बात करें तो डाक सर्कल होने के कई कारण हो सकते हैं इससे नमबर वन नींद की कमी जब आप परियाप्त मात्रा में नींद नहीं लेते हैं तो आपकी आखों के नीचे ब्लड वैसल्स होती है वो डाइलेट हो जाती है पैल सकती है जिसकी वज़ा से आखों के नीचे काले घहरे हो सकते हैं इसकी वज़ा से आखों के नीचे सूचन और काले घहरे दिखाई दे सकते हैं नमबर फोर एज जैसे जैसे हमारी उम्र बढ़ भड़ी है हमारी तो अच्छा पतली होती जाती है पैट और कोलिजन उसमें कम होने लगता है इसकी वज़ा से आखों के नीचे काले घहरे करने में मदद करेंगी सबसे पहले हम बात करेंगे कोल्ड कंप्रैसिस की जिसे अपलाई करने के बाद सूचन कम हो सकती है और जो डालेट ब्लड वैसल्स होती है वो भी श्रिंक हो सकती है और इसके लिए आप ठंडे चमश से लेकर ठंडे जैल आई मास्क तक कुछ भी क्रीम का यूज कर सकते हैं ऐसे आई क्रीम जिसमें विटामिन सी हाइलोरोनिक एसीड और कैफिन हो ये इंग्रीडियन्स आपकी सूचन को कम करने में मदद करते हैं काले घर उसे चुटकारा दिलाने में मदद करते हैं और आपकी तवच्छा को हाइड्रेट रखने में भी करना चाहिए कि साथ ही एक और अच्छी एडवाइस यह है कि सोते समय अपने सर को उचा रख कर सोई ऐसा करने से आपकी आखों के नीचे तरल पदार्त जमा होने से रोकने में मदद मिल सकती जो सूचन और काले घेरों का कारण बन सकता है और फाइनली हाइड्रेटेड रह आपके त्वचा को खूत ठीक होने का समय देता है याद रखें कंसिस्टेंसी बहुत जरूरी है कोई भी टेप्स आपके लिए रातो रात काम नहीं करें लेकिन थोड़ी पेशन्स और डेडिकेशन के साथ आपको धीरे-धीरे असर दिखने लगेगा आज की वीडियो के ल अगर आपके पास दाक सर्कल्स के लिए कुछ और उपाय है तो में कॉमें जरूर बताएं